हाय दोस्तों, मैं मनोज सर, भारतीय संविधान एवं राज्य व्यवस्था। तो दोस्तों देखिए, चल रहा था भारत संघ और उसकी राज्य क्षेत्र के पुनर्संबंध पे क्वेश्चन, तो मैंने टेन क्वेश्चन करा दिया था। आज उसके आगे इलेवन से क्वेश्चन कराने जा रहे हैं दोस्तों। तो देखिए, अनुच्छेद तीन के अंतर्गत राज्यों की सीमा या नामों आदि में परिवर्तन करने के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है दोस्तों, ठीक है ना। तो देखिए, संबंधित विधेयक संसद में तभी पेश किया जा सकता है जब राष्ट्रपति उसके लिए सिफारिश करे। अगला देखिए दोस्तों, विधेयक द्वारा यदि किसी राज्य के क्षेत्र नाम या सीमा में परिवर्तन होने वाला है तो राष्ट्रपति को वह विधेयक उस राज्य के विधानमंडल को विचार करने हेतु भेजा जाएगा, ये भी सही है। यदि राज्य का विधानमंडल निर्धारित समय सीमा के भीतर अपने विचारों या राय के साथ विधेयक वापस नहीं भेजता है तो राष्ट्रपति विधेयक को संसद में प्रस्तुत कर सकता है। अगला देखिए, यदि राज्य का विधानमंडल अपने विचार राष्ट्रपति को भेज देता है तो संसद उन विचारों को मानने के लिए बाध्य है। तो उपयुक्त सभी सही है दोस्तों। अगला देखिए दोस्तों, यहाँ पे क्या है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो भारत की स्वतंत्रता के पश्चात लक्षद्वीप को आरंभ में मद्रास राज्य का हिस्सा माना गया था, बिल्कुल सही है। उन्नीस सौ छप्पन के राज्य पुनर्गठन अधिनियम द्वारा अंडमान निकोबार द्वीप समूह या लक्षद्वीपों को दोनों संघ राज्य क्षेत्र का दर्जा दिया गया, ये भी सही है। सी सही है, एक और दो। अगला देखिए दोस्तों, यहाँ पे क्या है कि देखिए यहाँ पर क्या दिया हुआ है, राज्य पुनर्गठन। यहाँ पर देखिए राज्य पुनर्गठन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। धर आयोग ने भाषाई आधार पर राज्यों के गठन पर आपत्ति जताई, ये भी सही है दोस्तों। अगला देखिए दोस्तों, यहाँ पे क्या है, उन्नीस सौ तिरपन में गठित राज्य पुनर्गठन आयोग ने भी केवल भाषाई आधार पर राज्यों ने पुनर्गठन से असहमति जताई थी, तो केवल एक और दो सही है। इसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ क्या है, उन्नीस सौ अड़तालीस में गठित जे जेबीपी समिति ने भी भाषाई आधार पर राज्यों के पुनर्गठन में आम सहमति जताई। अगला देखिए दोस्तों, यहाँ क्या है, भारत में राज्यों के पुनर्गठन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। तो देखिए इसमें धार आयोग ने सोलह राज्यों और तीन संघ राज्य क्षेत्रों के निर्माण की संस्तुति की, ये गलत है दोस्तों। राज्य पुनर्गठन अधिनियम तथा सातवें संविधान संशोधन अधिनियम के तहत एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को सरकार ने चौदह राज्य छह संघ राज्य अरे छह संघ राज्य क्षेत्रों का गठन किया, ये भी सही है। तो केवल दो सही है दोस्तों, केवल क्या सही है, दो सही है। इसकी व्याख्या देख लीजिए दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है। धार आयोग ने उन्नीस सौ अड़तालीस में पेश अपनी रिपोर्ट में राज्यों के पुनर्गठन हेतु भाषाई आधार की बजाय प्रशासनिक सुविधा को आधार बनाने की बात कही। अगला देखिए, फजल अली आयोग ने राज्य के पुनर्गठन हेतु भाषा को आधार बनाने की बात कही, फिर भी इन्होंने एक राज्य एक भाषा के सिद्धांत को नकार दिया। इसकी सलाह दी गई कि मूल संविधान के अंतर्गत चार आयामी राज्यों के वर्गीकरण को समाप्त किया गया, सोलह राज्यों तीन संघ राज्य क्षेत्रों का निर्माण किया गया। सातवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन द्वारा एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को चौदह राज्य और छह संघ राज्य क्षेत्रों का गठन किया गया। अगला देखिए दोस्तों, यहाँ पे क्या है कि भारत के संघ राज्य क्षेत्र में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है। इसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे क्या है, सभी राज्य सही है, तो केवल एक सही है, केवल क्या है, एक सही है। अगला देखिए दोस्तों, यहाँ पे क्या है, यहाँ पर देखिए व्याख्या, इसकी देखिए व्याख्या बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। उल्लेखनीय है कि भारत के क्षेत्र और भारत का संघ से ज़्यादा व्यापक अर्थ समेटे हैं, क्योंकि भारत का संघ में सिर्फ राज्य शामिल है, जबकि भारत के क्षेत्र में न केवल राज्य बल्कि सभी संघ शासित क्षेत्र एवं वे क्षेत्र जिन्होंने भारत द्वारा भविष्य में कभी भी अधिकृत किया जा सकता है शामिल है। संघीय व्यवस्था में राज्य इसके सदस्य हैं और केंद्र के साथ शक्तियों के बंटवारे में हिस्सा देते हैं। दूसरी तरफ संघ अरे संघ शासित क्षेत्र एवं केंद्र सरकार अधिकृत क्षेत्रों से सीधे केंद्र की प्रशासन होता है। अगला देखिए दोस्तों, पोट्टी पोट्टी श्री रामल्लू के संदर्भ निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो देखिए दोस्तों, यहाँ क्या है कि यह एक गांधीवादी कार्यकर्ता थे और नमक सत्याग्रह में भाग लेने के लिए इन्होंने सरकारी नौकरी से त्यागपत्र दे दिया था। यह मद्रास प्रांत के मंदिरों में दलितों के प्रवेश हेतु मांग करते हुए उपवास पर बैठे थे। अगला देखिए दोस्तों, ये क्या है, ये आंध्र प्रदेश के नाम से अलग राज्य गठन की मांग को लेकर अनशन पर बैठे थे और परिणाम स्वरूप इसकी मृत्यु हो गई थी। उपयुक्त सभी सही है इस पे। इसके बाद देखिए इसकी व्याख्या देखिए, पोट्टी श्री रामल्लू एक गांधीवादी कार्यकर्ता थे तथा नमक सत्याग्रह में भाग लेने के लिए इन्होंने सरकारी नौकरी से त्यागपत्र दे दिया था। 1946 में मद्रास प्रांत के मंदिरों में दलितों के प्रवेश हेतु मांग करते हुए उपवास पर बैठे थे। 19 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन में ये आंध्र प्रदेश के नाम से अलग राज्य गठन की मांग को लेकर अनशन पर बैठ गए। इसी दौरान 15 सितंबर उन्नीस सौ बावन को इनकी मृत्यु हो गई थी। अतः सभी कथन सही है। अगला देखिए दोस्तों, यहाँ पे क्या है, निम्नलिखित में कौन सा कथन असत्य है? तो देखिए 1960 में बंबई से अलग करके महाराष्ट्र और गुजरात बनाए गए, बिल्कुल सही है। इसके बाद देखिए मणिपुर से अलग करके उन्नीस सौ बहत्तर में मेघालय राज्य बनाया गया, ये गलत है दोस्तों, बी गलत है। इसके बाद देखिए नागालैंड राज्य का गठन उन्नीस में हुआ था। इसके बाद देखिए मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश उन्नीस सौ सत्तासी में वजूद में आए। इसके बाद देखिए मणिपुर त्रिपुरा राज्य उन्नीस सौ बहत्तर में अस्तित्व में आए और असम से अलग करके उन्नीस सौ बहत्तर में मेघालय राज्य बनाया गया, न कि मणिपुर से अलग करके। और देखिए उन्नीस में पंजाबी भाषा इलाके को पंजाब राज्य का दर्जा दिया गया और पूर्ववर्ती पंजाब से अलग करके हरियाणा राज्य और हिमाचल प्रदेश के नाम का संघ राज्य क्षेत्र बनाया गया। अगला देखिए निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो देखिए निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत का संविधान केंद्र को सामान्य विधायी प्रक्रिया का पालन करके राज्य को नष्ट करने की शक्ति प्रदान करता है। छत्तीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1975 द्वारा सिख को भारतीय संघ के एक पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया। तो इसमें देखिए एक और दो दोनों सही है। इसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ क्या है, संविधान संसद को नए राज्य बनाने या मौजूदा क्षेत्र सीमाओं या नामों को उनकी सहमति के बिना बदलने की प्राधिकृत करता है। इसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ क्या है, संसद अपनी इच्छा अनुसार भारत के राजनीतिक मानचित्र को पुनः अंकित पुनः अंकित कर सकती है, जिसका अर्थ यह है कि केंद्र राज्य की न, राज्य को नष्ट कर सकता है। इसलिए भारत को विनाशकारी राज्य का एक अविनाशी संघ के रूप में वर्णित किया गया, जिसमें राज्यों को संघ से अलग होने का कोई अधिकार नहीं है, लेकिन केंद्र केंद्र को राज्य को नष्ट करने का अधिकार दिया गया। अगला देखिए दोस्तों, यहाँ क्या है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद चार में कहा गया है कि नए राज्यों में के प्रवेश या गठन या नए राज्यों के निर्माण और मौजूदा राज्यों की सीमाओं, क्षेत्र और नामों में परिवर्तन को अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत संविधान संशोधन नहीं माना जाएगा। इसका अर्थ है कि ऐसे कानूनों को साधारण बहुमत और सामान्य विधायी प्रक्रिया द्वारा पारित किया जा सकता है। इसके बाद देखिए उन्नीस सौ सैंतालीस में ब्रिटिश संसद की ब्रिटिश सत्ता की समाप्ति के बाद सिक्किम को भारत रक्षित किया गया, जिससे भारत सरकार ने सिक्किम की रक्षा, विदेश मामले और संचार का उत्तरदायित्व किया। 1975 में आयोजित एक जनमत संग्रह में सिक्किम के लोगों को चोग्याल संस्थान को अरे समाप्त करने के लिए मत दिया गया और सिक्किम भारत का एक अभिन्न हिस्सा बन गया। छत्तीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1975 को सिक्किम को भारतीय संघ बाईसवें का पूर्ण राज्य बनाने के लिए अधिनियमित किया गया। अगला देखिए दोस्तों, यहाँ क्या है, सिक्किम के विलय में निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन विचार कीजिए। आज़ादी के समय सिक्किम को भारत की शरणागति प्राप्त थी, ये सही है। सिक्किम विधानसभा के लिए पहला लोकतांत्रिक चुनाव उन्नीस सौ चौहत्तर में हुआ, इससे सिक्किम कांग्रेस को भारी विजय मिली। इसके बाद देखिए भारत सरकार ने सिक्किम विधानसभा के अनुरोध को मानकर अरे सिक्किम को भारत का बाईसवां राज्य बनाया। इसके बाद देखिए इसमें क्या सही है, एक दो तीन सही है, ठीक है। इसके बाद देखिए आज़ादी के समय सिक्किम सिक्किम को भारत की शरणागति प्राप्त थी। सिक्किम भारत का अंग तो नहीं था, लेकिन वह पूरी तरह संप्रभु राष्ट्र भी नहीं था। सिक्किम की रक्षा और विदेश मामलों का जिम्मा भारत सरकार का था, जबकि इसके अतिरिक्त प्रशासन की बागडोर यहाँ के राजा के हाथ में थी। अगला देखिए दोस्तों, यहाँ पे क्या है, इसके बाद देखिए सिक्किम विधानसभा के लिए पहला लोकतांत्रिक चुनाव उन्नीस सौ चौहत्तर में हुआ। सिक्किम कांग्रेस को भारी विजय मिली। सिक्किम विधानसभा के पहले भारत की सप्रति बनने की कोशिश की, लेकिन इसके बाद 1975 में एक प्रस्ताव पारित करके भारत के साथ पूर्ण विलय की बात कही। इस प्रस्ताव के तुरंत बाद सिक्किम में जनमत संग्रह कराया गया और जनमत संग्रह में जनता ने विधानसभा के फैसले पर अपनी मुहर लगा दी। भारत सरकार ने सिक्किम विधानसभा के अनुरोध को तत्काल मान लिया और सिक्किम भारत का बाईसवां राज्य बन गया। बहरहाल भारत संघ में सिक्किम के विलय को स्थानीय जनता स्थानीय जनता का समर्थन हासिल था। इस कारण यह मामला सिक्किम की राजनीति में कोई विभेदकारी मुद्दा न बन सका। अगला देखिए दोस्तों, यहाँ पे क्या है, अगला क्वेश्चन देखिए, कश्मीर से संबंधित निम्नलिखित में कौन सा कथन असत्य है? तो देखिए कश्मीर के हिंदू शासक हरि सिंह ने अपने को स्वतंत्र राज्य के रूप में घोषित रखना चाहते थे, बिल्कुल सही है। पाक, आ, पाकिस्तान पाकिस्तान नेता सोचते थे कि कश्मीर पाकिस्तान से संबद्ध है क्योंकि राज्य की ज़्यादातर आबादी मुस्लिम है, ये भी सही है। शेख अब्दुल्ला चाहते थे कि महाराजा पद छोड़ दे और कश्मीर पाकिस्तान में शामिल हो जाए, ये गलत है दोस्तों।
और अगला देखिए डी, वो अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस में पाकिस्तान ने कबायली घुसपैठियों को अपनी तरफ से अरे कश्मीर पर कब्जा करने भेजा। इसके बाद देखिए उन्नीस सौ सैंतालीस में पहले जम्मू और कश्मीर में राजशाही थी। इसके हिंदू शासक हरि सिंह अपने को स्वतंत्र रखना चाहते थे। वे भारत पाकिस्तान सीमा किसी में शामिल होने के पक्षधर नहीं थे। चूँकि राज्य में ज़्यादातर आबादी ज़्यादातर आबादी मुस्लिमों की थी, इसके लिए पाकिस्तान नेता ने इसे पाकिस्तान से संबद्ध मानते थे। राज्य में नेशनल कॉन्फ्रेंस के शेख अब्दुल्ला के नेतृत्व में ये जन आंदोलन चला। शेख अब्दुल्ला चाहते थे कि महाराज पद छोड़, लेकिन पाकिस्तान में शामिल होने के खिलाफ थे। और अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस में पाकिस्तान की कबायली घुसपैठियों को अपनी तरफ से कश्मीर पर कब्जा करने को भेजा। ऐसे में कश्मीर के महाराजा भारतीय सेना ने मदद मांगने को मजबूर हुए। भारत ने सैन्य मदद उपलब्ध कराई और कश्मीर घाटी में घुसपैठियों को खदेड़ा। तो देखिए दोस्तों, ये वीडियो कैसा लगा दोस्तों, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए दोस्तों, धन्यवाद। क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा नहीं है दोस्तों, और ये एग्ज़ाम, ये सीरीज़ जो चल रही है दोस्तों, ये आपको आर ओ आर ओ और जो छोटे एग्ज़ाम हैं उसमें भी बहुत ही सफलता आप लोग को दिलाएगी।